News 18 इंडिया और 2024 में बीजेपी को हराने का धावा कर दिया इसी बीच उत्तरप्रदेश, बिहार और दिल्ली के बाद जमू कश्मी से भी विपक्षी गडबंदन के लिए एक गुड न्यूज आ गई और उत्तर से दक्षन तक कई पोलिटिकल स्टार जुड गए है लेकिन बड़ा प्रस्टी ये है कि जनता जनारदन के वोक्स आफिस पर ये फिल्म कितनी धूम मचाएगी और इसे लेकर कई सवाल भी उठ रहे है क्योंकि इस गडबंदन में कुछ डल ऐसे है जो एक या दो नहीं बलकि कई चुनावों में लगातार मूग की खा रहे है तो आज इसी मुद्धे पर होगी देश की सबसे बड़ी पोलिटिकल बैस विपक्षी विपक्ष की यारी कौन किस पर भारी आज का आर पार इसी पर विवर्स अब की बार चार सो पार का विश्वास चार सो पार का विश्वास कर दो इससे आप सियासी सीक्वेल वाली फिल्म कह सकते हैं क्योंकि 2017 में दो लड़कों की जोड़ी का पार्ट बन दिखा था हलाकि तब ये सुपर फ्लॉप साबित हुआ था लेकिन साथ साल बाद ये जोड़ी नए तेवर और नए कलेवर में NDA को मात देने की ताल ठोक रही है हमाद फिलकर जो हिंदुस्तान में दप्रत पहलाई गई है इसके किलाव बने बने बना होना है फिलके करा होना है इस बीच यूपी, दिल्ली, बिहार, गुजरात और बंगाल के बाद विपक्ष के लिए एक और गुट न्यूज आई है ख़बर है कि जम्मु कश्मीर में कॉंग्रेस एंसी और पीडीपी के बीच सीट शेरिंग को लेकर बात बन गई है और इसका अपचारिक एलान इसी हफते हो सकता है लेकिन इसी बीच बसपा से पलटी मार कर अखिलेश यादव की पार्टी में शामिल हुए सांसद अफजाल अंसारी ने पीम मोदी और ग्रहमंत्री अमित शाह को लेकर बेहद विवादित बयान दिया है उधर असम में नया सियासी बवाल मच गया है वहां की हिमंत विस्वा शर्मा सरकार ने मुस्लिम विवाद और तलाक कानून को निरस्ट कर दिया है जिसके बाद असम में बाल विवाद पर रोक लग गई है यह हम बरदाश नहीं करेंगे यह किसी एक धरम भिशेश लोगो पेटेक है सिर्फ सामने इलेक्षन है किसी एक कम्यूनिटी को टार्गेट करके दूसरे कम्यूनिटी को खुश करके इनको इलेक्षन के बहितरुनी पार होना यह इनका मकसद है तो आज इन तमाम मुद्दों पर होगी देश की सबसे बड़ी वहस विपक्षी की यारी कौन किस पर भारी तो विपक्षी की यारी कौन किस पर भारी लेकिन आज इस विपक्षी की मल्टी स्टारर फिल्म का एक बड़ा रिव्यू मैं आपके सामने पेश करूँगा यानि विशलेशन एक अलग अन्दास में होगा विपक्ष की मल्टी स्टारर सियासी फिल्म का रिव्यू विशनेशन अखिलेश यादव की प्रफॉमेंस साल 2014 लोकसाबा चुनाव साल 2017 विधान साबा चुनाव साल 2019 फिर लोकसाबा चुनाव साल 2022 विधान सभा चुनाव में फ्लॉप रही है सियासी फिल्म लगातार हार का सामना करा है इसके लावा निकाय चुनाव, निगम चुनाव, पंचाया चुनावों में भी हार देखी है बरता हुए आगे अब राहुल गांदी की परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं 2019 में गांदी परिवार का गड़ यानि अमेठी हार गए राहुल की अध्यक्ष्टा में दस राज़े और एक लोकसवा चुनाव हारी पार्टी 2019 में भी एक बड़ी हार हुई थी और खुद की सीट नहीं बचा पाए थी अर्मिंद केजडी वाल का परफॉर्मेंस ये एक खिलाडी है जिसने खुर थोड़ा दम कम दिखाया है 2015, 2020 में दिल्ली में सरकार बनाई और 2022 में पंजाब में बंपर चीत आई लेकिन मोदी के सामने जब खड़े हुए तो 2014, 2019 में 60 सीटे मिली लोकस्वा के अंदर बहुत बड़ी हार मिली और तो और बड़ी बात ये थी कि दिल्ली के लोकस्वा चुनाव के अंदर तो नंबर तीन पार्टी बन गई आम आदनी पार्टी यानि कॉंग्रेस से भी पीछे वोट शेर रहा मद्दपरदेश राजिस्तान 36 गर में उतारे 204 कैनिडेट 201 सीटों पर जबान अजबत हुई नोटा से भी कम वोट मिले है ये है सचाई तिजश्वी यादव का परफॉर्मेंस 2019 के चुनाव में शूर ने सीट में ली नितीश की पल्टी का फायदा हुआ तो डिप्टी सीएम बन गए ममता मेनरजी का परफॉर्मेंस ये है कि पश्यम बगाल में चुनाव की जीत की है ट्रिक लगाई लेकिन बीजेपी का बड़ा कद ममता के समय पर बीजेपी का बंगाल में कद बढ़ गया और अब अनुमान ये लगाया जा रहा है कि ममता को लोगसवा चुनाव में भी बड़ा नुकसान हो सकता है और बंगाल में अभी सीट शेरिंग हुआ नहीं है तो ये एक बड़ा नुकसान है झाल नहीं है